नमस्कार साथियों, मैं आपके साथ बात कर रहा हूँ इन दिनों औद्योगिक विवाद अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस industrial dispute act 1947 के डेफिनेशन क्लोज को लेके और हम बात कर रहे हैं retrenchment के प्रावधानों के संदर्भ में। और मैंने अपने पिछले वीडियो में आपसे शेयर किया था कि छटनी को परिभाषित करते हुए कि कुछ पाँच कारण मैंने आपको बताए थे, उनके अतिरिक्त कोई कारण रहता है तो वो छटनी की स्थिति में आता है। जो पाँच कारण जो बताए थे वो ये थे कि अनुशासनात्मक कार्रवाई डिसिप्लिनरी एक्शन के दौरान किसी व्यक्ति को हटाना छटनी नहीं है। इसी तरह से जो सुपर एनुएशन यानी कि जो रिटायरमेंट एज आप जिसको कह सकते हैं, उस एज पे किसी व्यक्ति को हटाना छटनी नहीं है। इसी तरह से वॉलेंट्री रिटायरमेंट का लिया जाना, लगातार अस्वस्थ रहना और नॉन रिन्यूअल ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, यदि कोई संविदा है और उस संविदा के भंग के परिणाम स्वरूप या उसके नॉन रिन्यूअल अनवीनीकरण की स्थिति के कारण यदि किसी व्यक्ति को हटाया जाता है, सेवा मुक्त किया जाता है, तो वो कारण छटनी में नहीं आएगा। तो retrenchment के लिए ज़रूरी है कि ये इन पाँच कारणों के अतिरिक्त कोई अन्य कारण हो, जिसमें मुख्य जो कारण रहता है वो आर्थिक कारण रहता है, जिसमें कोई नियोजक है वो अधिशेष श्रमिकों को अपने कार्य की निरंतरता के दौरान, उद्योग की निरंतरता के दौरान सरप्लस जो श्रमिक हैं उनको हटा देता है। तो जैसा मैंने ये भी बताया था कि 1953 के अंदर इस एक्ट में कुछ संशोधन हुए थे ले ऑफ को लेके और retrenchment को लेके। तो मामला ये था कि उन्नीस सौ तिरपन से पहले जो इंडस्ट्रियल जो वर्ल्ड था, जो औद्योगिक विश्व आप जिसको कह सकते हैं, उसमें हायर एंड फायर का सिद्धांत प्रचलित था। यानी कि नियोजक जब चाहे किसी व्यक्ति को नियुक्त कर ले और कितनी भी अवधि के लिए नियुक्त होने के बावजूद किसी ने 20 साल सेवा की, लेकिन बावजूद इसके कि उसने उसको कह दिया कि भाई अगले दिन से आपको नहीं आना, इस तरह की एक स्थिति थी। और उसके ऊपर उसका ना ही कोई कंपनसेट करता था, ना ही उसके ऊपर कोई उसका कोई विधिक दायित्व था, लीगल ओब्लिगेशन था। परिणाम ये हुआ कि 50 से तिरपन के के दौरान एक आर्थिक मंदी आई थी विश्वव्यापी, और नियोजक जो थे उन्होंने आर्थिक कारणों का हवाला देते हुए और जो सूती वस्त्र जो उद्योग था विशेष तौर पे वो प्रभावित हुआ था और बहुत लोगों को उस दौरान retrenchment का शिकार होना पड़ा था। तो धीरे धीरे ये सब चीज़ें आम होती चली गई और केंद्र सरकार ने औद्योगिक विवाद संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ तिरपन पारित किया और छटनी के ऊपर कुछ नियंत्रण स्थापित किए। जैसा कि मैंने बताया था कि किसी भी आर्थिक कारण के परिणाम स्वरूप retrenchment हो सकता है, लेकिन यदि नियोजक है वो पूरे नियोजन स्थान को ही बंद करता है तो उसको छंटनी नहीं माना जाएगा, बल्कि उद्योग बंदी माना जाएगा, क्लोजर ऑफ अंडरटेकिंग माना जाएगा, वो retrenchment की स्थिति नहीं है। retrenchment में जो इंडस्ट्री है, जो उद्योग है, वो निरंतर अपना काम करता रहता है। उद्योग की निरंतरता के दौरान अधिशेष जो श्रमिक रहते हैं, जो सरप्लस जो, जो लेबर है, उसको काम से हटाया जाता है। जैसा कि मैंने बताया था कि जो पांच कारण हैं, अनुशासनात्मक कार्रवाई, voluntary retirement, age of superannuation, लगातार अस्वस्थ रहना, नॉन रिन्यूअल ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, इनके अतिरिक्त कोई कारण हो सकते हैं। जैसे लगातार अस्वस्थ रहना, एक केस था आनंद बिहारी वर्सेज राजस्थान राज्य परिवहन निगम। तो इसमें एक ड्राइवर था, उनके जो, उनका जो विजन था, जो आँख का, का जो विजन रहता है, जो देखने की जो शक्ति रहती है, वो उचित नहीं थी, तो उनको हटाया गया। जो, जो मापदंड थे उनके अनुसार नहीं थी, तो ऐसे कारण को माना गया लगातार अस्वस्थ रहना। तो इसके परिणाम स्वरूप किसी व्यक्ति को हटाया जाना क्या छटनी माना जाएगा? नहीं माना जाएगा। ये एक उससे भिन्न कारण है। इसी तरह से अनुशासनात्मक कार्रवाई के परिणाम स्वरूप यदि किसी व्यक्ति को हटाया जाता है तो वो छटनी नहीं माना जाएगा। इसी तरह से वृद्धावस्था के कारण यदि किसी व्यक्ति को हटाया जाता है, Gammon India limited versus Niranjan Das का इसमें केस आता है, उसमें स्पष्ट, स्पष्ट रूप से कहा कि भाई लगातार अस्वस्थ और वृद्धावस्था के कारण यदि किसी व्यक्ति को हटाया जाता है तो वो छटनी नहीं माना जाएगा। इसी तरह से जो अनुशासनात्मक कार्रवाई से संबंधित केस है State Bank of India M S versus M S Mani का, तो एक केस है A S product agencies versus औद्योगिक अधिकरण। इसमें छटनी शब्द को स्पष्ट करते हुए कहा था कि छटनी का अभिप्राय अधिशेष यानी सरप्लस श्रमिकों को सेवा मुक्त करना है, उद्योग को किसी भी भांति बंद करने की स्थिति छटनी में शामिल नहीं की जाएगी। इसी तरह से एक ये था कि Morinda cooperative sugar mills versus Ram Kishan, Morinda cooperative sugar mill versus Ram Kishan, इसमें एक ये गन्ने जो चीनी मिल थी और इसमें जो सीजन जो होता था, मौसम विशेष जो होता था, जिसमें गन्ने की पिरोई का जो काम आप जिसको कहते हैं, उस दौरान किसी व्यक्ति को या बहुत से व्यक्तियों को काम पे ले लिया जाता था और उस मौसम विशेष के बाद, उस सीजन विशेष के बाद उसको काम से हटा दिया जाता था। तो ऐसी जो स्थिति थी उसको छटनी नहीं माना जाएगा। इसी तरह से Haryana state F C C W store versus Ramniwas का एक केस था, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा यदि कर्मकारों की नियुक्ति विशेष प्रायोजन के लिए की जाती है और वो प्रायोजन पूरा हो जाता है, वो प्रायोजन पूरा हो जाता है तो निर्धारित सेवा अवधि के पश्चात सेवा मुक्त करना छंटनी नहीं माना जाता। तो Mirinda cooperative sugar mill versus Ramkishan और Haryana state F C C W store versus Ramniwas, ये दो केस हैं जो स्पष्ट रूप से कह देते हैं कि जो मौसमी प्रकृति के जो काम होते हैं या किसी कार्य विशेष के लिए जो नियोजन होता है और उस काम के पूरा होने के बाद किसी व्यक्ति को कार्य से हटा दिया जाना छंटनी नहीं माना जाता। हो सकता है किसी बिल्डिंग का कोई बहुत बड़ा प्रोजेक्ट चलने लग रहा हो और उस प्रोजेक्ट के बाद, उस हाउसिंग प्रोजेक्ट के पूरे होने के बाद किसी व्यक्ति को काम से हटा दिया जाए तो उसको आप छंटनी नहीं मान सकते। इसी तरह से किसी के मौसम विशेष के लिए किसी काम, किसी व्यक्ति को काम पे रखा जाए और उसको हटाना छंटनी नहीं माना जाता। और जो मुख्य जो ध्यान रखने योग्य जो बात है वो ये है कि छंटनी होती है कार्य की निरंतरता के दौरान, और कार्य की निरंतरता के दौरान ही आ, आ, किसी व्यक्ति को हटाया जाए और उन पांच कारणों के अतिरिक्त अन्य कोई कारण रहे। आगे मैं आपसे बात करूंगा हड़ताल के संदर्भ में।